जय हिंद दोस्तों, आपका अपने YouTube channel totaltraininfo पर स्वागत है। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और railway की लेटेस्ट अपडेट के लिए नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करें। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं उन्नीस हज़ार सात सौ दो Sainik Express ट्रेन की पूरी जानकारी। यदि आप लोगों में से किसी ने इस ट्रेन में सफ़र किया है तो अपना अनुभव कमेंट बॉक्स में बताएं। दोस्तों, कई बार वीडियो अपलोड करने के बाद ट्रेन का समय बदल जाता है, इसलिए लेटेस्ट समय सारिणी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ये ट्रेन कहां से कहां तक चलती है, किस रूट से होकर जाती है, किस किस स्टेशन पर रुकती है, इस ट्रेन में कौन कौन सी सुविधाएं मिलती हैं, इस प्रकार की सभी जानकारी मैंने इस वीडियो में दी हुई है। ये ट्रेन पुरानी दिल्ली जंक्शन और जयपुर जंक्शन स्टेशन के बीच रोजाना चलती है। ट्रेन बीस स्टेशनों पर रुकते हुए कुल चार सौ छह किलोमीटर की दूरी लगभग नौ घंटे में पूरी करती है। इस ट्रेन की औसत स्पीड छियालीस किलोमीटर प्रति घंटे की है। अब मैं आपको कैटरिंग यानी खान पान से संबंधित जानकारी देता हूं। इस ट्रेन में ऑनबोर्ड कैटरिंग और ई कैटरिंग की सुविधा आपको मिल जाएगी। अब मैं आपको इसके कोच कंपोजिशन के बारे में पूरी जानकारी देता हूं। इस ट्रेन में first AC, second AC, third AC, sleeper class और सामान्य कोच का प्रयोग किया जाता है। अब मैं आपको लोकोमोटिव की जानकारी देता हूं। इस ट्रेन में डीजल लोकोमोटिव का प्रयोग किया जाता है। अब मैं आपको ट्रेन के रूट की जानकारी देता हूं। ये ट्रेन छूटने से आधा घंटा पहले पुरानी दिल्ली जंक्शन स्टेशन पर आकर रुक जाती है और रात ग्यारह बजकर तीस मिनट पर रवाना होती है। इस ट्रेन का पहला हॉल्ट दिल्ली छावनी स्टेशन है और यहाँ ट्रेन मध्य रात्रि बारह बजकर तीन मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का दूसरा हॉल्ट गुड़गांव स्टेशन है और यहाँ ट्रेन मध्य रात्रि बारह बजकर इक्कीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का तीसरा हॉल्ट पटौदी रोड स्टेशन है और यहाँ ट्रेन मध्य रात्रि बारह बजकर चवालीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का चौथा हॉल्ट रेवाड़ी जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात एक बजकर दस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का पांचवां हॉल्ट डहिना जैनाबाद स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात एक बजकर चालीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का छठवां हॉल्ट कनीना खास स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात एक बजकर इक्यावन मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का सातवां हॉल्ट महेंद्रगढ़ स्टेशन है और यहाँ ट्रेन रात दो बजकर छः मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का आठवां हॉल्ट लोहारू जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह तीन बजकर दस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पच्चीस मिनट रुकती है। यहाँ पर ट्रेन का लोकोमोटिव बदला जाता है और यहाँ से ट्रेन विपरीत दिशा में चलती है। इस ट्रेन का नौवां हॉल्ट सूरजगढ़ स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह तीन बजकर पचपन मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का दसवां हॉल्ट चिड़ावा स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह चार बजकर आठ मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का ग्यारहवां हॉल्ट रतनशहर स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह चार बजकर तेईस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है।
इस ट्रेन का बारहवां हॉल्ट झुंझुनू स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह चार बजकर अड़तीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का तेरहवां हॉल्ट डूंडलोद मुकुंदगढ़ स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह पाँच बजे पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का चौदहवां हॉल्ट नवलगढ़ स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह पाँच बजकर तेरह मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का पंद्रहवां हॉल्ट सीकर जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह पाँच बजकर चालीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का सोलहवां हॉल्ट पलसाना स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह छह बजकर तेरह मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का सत्रहवां हॉल्ट रींगस जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह छह बजकर तैंतालीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन तीन मिनट रुकती है। इस ट्रेन का अठारहवां हॉल्ट गोविंदगढ़ मलिकपुर स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह छह बजकर उनसठ मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का उन्नीसवां हॉल्ट चौमू सामोद स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह सात बजकर ग्यारह मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का बीसवां हॉल्ट ढेहर का बालाजी स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह सात बजकर बत्तीस मिनट पर पहुँचती है। यहाँ ट्रेन तीन मिनट रुकती है। इस ट्रेन का इक्कीसवां और आखिरी हॉल्ट जयपुर जंक्शन स्टेशन है और यहाँ ट्रेन सुबह आठ बजकर पंद्रह मिनट पर पहुँचती है। दोस्तों, मैंने इस वीडियो में किराए से संबंधित कोई जानकारी नहीं दी है, क्योंकि किराया हर स्टेशन से अलग अलग होता है और समय समय पर किराए में बदलाव भी होते रहते हैं। इसलिए किराए की जानकारी के लिए आप railway की ऑफिशियली साइट irctc.co.in पर देख सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। दोस्तों, यदि आपका इस वीडियो और ट्रेन से संबंधित कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हो, इसका जवाब जरूर दिया जाएगा। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। मुझसे करीब से जुड़ने के लिए मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना न भूलें। मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है totaltraininfo. आपको कौन सी ट्रेन पसंद है या किस ट्रेन की जानकारी चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मैं उस ट्रेन का वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। धन्यवाद।